Friends, welcome to G Educom channel. इस video में हम चर्चा करेंगे Ignou B.Ed entrance exam 2023 January section का जो होने वाला है, उसमें हिंदी सेक्शन का कुछ क्वेश्चन को हम प्रैक्टिस करेंगे। चलो देखेंगे one by one question answer को। देखो, जैसे फर्स्ट है मृगनयनी किसकी कृति है? फर्स्ट है Lakshmi Narayan Verma, second Vrindavan Lal Verma, third Jainendra Jain, fourth Ramkumar Verma. Mriganayani किसकी कृति है ना? वृंदावन लाल वर्मा जी के है। सेकंड होगा answer. Next question, ध्रुव स्वामिनी के रचयिता कौन है? ध्रुव स्वामिनी फर्स्ट है Prasad, second Pant, third Nirala, fourth Mahadevi Verma. इनमें से ध्रुव ध्रुव स्वामिनी के रचयिता कौन है ना? फर्स्ट प्रसाद जी के है, फर्स्ट होगा answer. नेक्स्ट क्वेश्चन, झांसी की रानी शीर्षक कविता के रचयिता का नाम बताइए। फर्स्ट है Subhadra Kumari Chauhan, second Jagannath Prasad Milind, third Balkrishna Sharma Naveen, fourth Makhanlal Chaturvedi. Jhansi की रानी कविता के रचयिता सुभद्रा कुमारी चौहान, फर्स्ट है answer. ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन, घासीराम कोतवाला के लेखक कौन है? घासीराम कोतवाल, फर्स्ट है Amritlal Nagar, second Subhadra Kumari Chauhan, third Namvar Singh, fourth Vijay Tendulkar. Ghasiram Kotwala के लेखक कौन है? घासीराम कोतवाल विजय कुमार तेंदुलकर है लेखक, फोर्थ होगा answer. नेक्स्ट क्वेश्चन, यशोधरा के रचयिता कौन है? फर्स्ट है Maithil Sharan Gupt, second Makhanlal Chaturvedi, third Balkrishna Sharma Naveen, fourth Jaishankar Prasad. Yashodhara के रचयिता मैथिल शरण गुप्त, फर्स्ट होगा answer. नेक्स्ट क्वेश्चन, दांत खट्टे करना का अर्थ इनमें से क्या है? दांत खट्टे करना, फर्स्ट है हार जाना, सेकंड हरा देना, थर्ड धोखा देना, फोर्थ बेईमानी करना। दांत खट्टे करना का अर्थ होगा हरा देना, सेकंड होगा answer. नेक्स्ट क्वेश्चन, गृह प्रवेश में कौन सा समास है? गृह प्रवेश अव्ययीभाव समास, द्विगु समास, द्वंद्व समास या तत्पुरुष समास। गृह प्रवेश, गृहे प्रवेश, गृह प्रवेश सप्तमी तत्पुरुष, तो तत्पुरुष समास होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, तिरस्कार का संधि विच्छेद क्या होगा? तिरस प्लस कार, सेकंड तिरह प्लस कार, थर्ड तिह प्लस कार, फोर तिर प्लस कार। तिरस्कार संधि क्या होगा? तिरह कार, विसर्ग संधि है, सेकंड होगा आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, धमाका में प्रत्यय बताइए। धमाका फर्स्ट है आक प्रत्यय, सेकंड अक, थर्ड आका, फोर अक्कड़। धमाका में प्रत्यय क्या होगा ना? आका, थर्ड होगा आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, कानन किस शब्द का विलोम है? कानन फर्स्ट है वन, सेकंड है सुनसान, थर्ड भीड़ और फोर शहर। कानन का विलोम शब्द क्या है ना? शहर, फोर होगा आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, शुद्ध वर्तनी किस शब्द की है? इनमें से कौन से शब्द शुद्ध है? फर्स्ट है कौतूहल, सेकंड कौतूहल, थर्ड कौतूहल, फोर कोतेहल। इनमें से सही वर्तनी वाले शब्द कौन है ना? थर्ड होगा कौतूहल। नेक्स्ट क्वेश्चन, कृतज्ञ इनमें से किसका विलोम है? फर्स्ट है उदार, सेकंड निर्दयी, थर्ड कृतघ्न, फोर आज्ञाकारी। कृतज्ञ का विलोम शब्द क्या है ना? कृतघ्न, थर्ड होगा आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सी वर्तनी सही है? फर्स्ट प्राक्कथन, सेकंड प्राकथन, थर्ड प्राकथेन, फोर प्राक्केथन। सही वर्तनी वाली शब्द कौन है ना? प्राक्कथन, फर्स्ट होगा आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, धीवर किसका पर्यायवाची है? धीवर फर्स्ट धोबी, सेकंड नाई, थर्ड केवट, फोर चिड़ीमार। धीवर का पर्यायवाची शब्द है क्या ना? केवट है। ठीक है, इसी बीच एक बात बोलना चाहूँगा, अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करना, ताकि आने वाले समय पर जब मैं इस रिलेटेड वीडियो अपलोड करूँगा तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे।
व्यक्तिवाचक, भाववाचक, जातिवाचक संज्ञाओं का सही क्रम क्या होगा? फर्स्ट है दैनिक जागरण, धुलाई, तूफान। सेकंड होगा तूफान, दैनिक जागरण, धुलाई। थर्ड धुलाई, दैनिक जागरण, तूफान। या फोर में उपरोक्त में से कोई नहीं। फर्स्ट व्यक्तिवाचक, सेकंड होगा भाववाचक, थर्ड होगा जातिवाचक संज्ञाओं का सही क्रम। इनमें से कौन है ना? फर्स्ट देखो, फर्स्ट ही होगा आंसर। देखो व्यक्तिवाचक, भाववाचक और जातिवाचक, दैनिक जागरण, धुलाई और तूफान। ठीक है, ये था कुछ क्वेश्चन का डिस्कशन। इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।